20 अक्टूबर की दोपहर दो बजकर छियालीस मिनट पर मंगल ग्रह कर्क राशि में प्रवेश करेंगे, जहां मंगल और शनि के छठे आठवें भाव में होने से षडाष्टक योग बनेगा। मंगल और शनि के इस षडाष्टक योग से कई राशियों के जातकों पर इसका प्रभाव पड़ेगा। हरिद्वार के ज्योतिषी से जानिए मंगल और शनि के इस षडाष्टक योग से होने वाली समस्याओं का समाधान।
गोचर कर्क राशि में 20 अक्टूबर को आएगा। लगभग 90 दिनों तक मंगल कर्क राशि में रहेंगे। इस अवधि में मंगल और शनि का षडाष्टक दोष बनेगा, अर्थात मंगल कर्क राशि में और शनि कुंभ राशि में एक दूसरे से छठी आठवीं राशि पर रहते हैं तो षडाष्टक बनता है। षड अष्टक, अर्थात षड माने छह, अष्टक माने आठवीं। छठी आठवीं राशि कुंडली में अगर हो या ग्रहों का एक दूसरे से छठे आठवें भाव में संबंध हो तो यह अच्छा संकेत नहीं देती। अब गोचर की बात करें तो कर्क राशि में मंगल, कुंभ राशि में शनि। कर्क राशि और सिंह राशि के लिए तो ये अच्छा संकेत है ही नहीं, और साथ में मीन राशि के लिए भी, क्योंकि मीन राशि से शनि द्वादश स्थान पर आ जाते हैं। हालांकि मीन राशि से मंगल का गोचर भी पंचम भाव में आएगा, लेकिन वहां पर मंगल का गोचर इतना परेशान नहीं करेगा जितना शनि का गोचर परेशान करेगा। तो मीन राशि, कर्क राशि और कुंभ राशि, इनके लिए समय अच्छा नहीं है। मंगल शनि का संयोग आकस्मिक दुर्घटना के योग देता है। आपके जीवन में आपके आसपास आकस्मिक दुर्घटना, एक्सीडेंट होना और अग्निकांड होना, कुछ इस तरह के दुर्घटना होना जहां पर दो समुदाय के बीच आपस में लड़ाई झगड़ा हो जाए, गोली चल जाए, दंगा फसाद हो जाए, इस तरह की चीज़ें शनि मंगल जब गोचर में होते हैं तो आपके आसपास देश विदेश में ये स्थितियां बनती हैं। उपाय के लिए हमें इस समय सिर्फ और सिर्फ हनुमान चालीसा का पाठ या बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए। प्रत्येक मंगलवार और शनिवार को तो करना ही चाहिए।